Hello everyone, अभी हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं नया टॉपिक ms-access के बारे में। और इसमें हम लोग देखेंगे कि ms-access होता क्या है, वो हम लोग सबसे पहले जानेंगे और उसमें किस तरह का यूज करते हैं, कैसे काम करते हैं, वो हम लोग जानेंगे। ठीक है, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं कि ms-access क्या होता है। ms-access start करने के लिए आपको सर्च करना पड़ेगा ms-access लिखना पड़ेगा विदाउट स्पेस। देखिए हम यहाँ पे स्पेस नहीं यूज किए हैं और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है Microsoft access 2010 स्टार्ट हो गया। अब हम लोग सबसे पहले नंबर में जानेंगे कि ms-access होता क्या है। ठीक है, तो ms-access क्या है? ms-access एक स्टैंडर्ड एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है जिसमें क्वेरी डिज़ाइन, फॉर्म डिज़ाइन और रिपोर्ट की सहायता से किसी भी स्कूल, कॉलेज या इंस्टीट्यूट का स्टूडेंट का डेटाबेस तैयार किया जा सकता है और किसी भी कंपनी का एम्प्लॉय का भी डेटाबेस तैयार किया जा सकता है। यानी ms-access का मेन पर्पस या मेन यूज होता है डेटाबेस बनाना, डेटाबेस रिकॉर्ड करना, डेटा रिकॉर्ड करना। ओके, तो समझ में आ गया होगा अच्छी तरीके से कि ms-access क्या होता है। ms-access एक स्टैंडर्ड एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है जिसमें क्वेरी डिज़ाइन, फॉर्म डिज़ाइन और रिपोर्ट की सहायता से किसी भी स्कूल, कॉलेज या इंस्टीट्यूट का स्टूडेंट का डेटाबेस तैयार किया जाता है। ठीक है, अभी हम लोग इसमें एक रिकॉर्ड करके देखते हैं। अप्रॉक्स मिनिमम मान लीजिए दो या तीन स्टूडेंट का हम लोग करके देखेंगे। तो हम लोग चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने के लिए तो आपको बता दिए कैसे स्टार्ट करना होता है। इसके बाद यहाँ पे जैसे स्टार्ट होता है तो हम लोग को देखिए यहाँ पे दिखाई दे रहा है ब्लैंक डेटाबेस। ब्लैंक डेटाबेस पे क्लिक करने के बाद आपको इधर देखिए यहाँ पे फाइल नेम टाइप करना पड़ेगा। इसको हम जूम कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, फाइल नेम यहाँ पे है, फाइल नेम टाइप करना पड़ेगा। तो मान लीजिए हम लोग लिख देते हैं file name D I tech, ठीक है, कैपिटल में लिख देते हैं name D I take one कर देते हैं। ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ पे क्रिएट लिखा हुआ है। क्रिएट में जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन दिखाई देगा यहाँ पे, इस जगह पे देखिए टेबल। ठीक है, यहाँ पे आपको टेबल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको दिखाई देना अच्छा से ये सब सारा होम, क्रिएट और यहाँ पे टेबल। तो आपको करना क्या है कि टेबल पे राइट क्लिक करना है। ठीक है, यहाँ पे क्या करना है, आपको राइट क्लिक करना है। जैसे राइट क्लिक कीजिएगा तो आपको क्या खुलेगा, डिज़ाइन व्यू का ऑप्शन मिल जाएगा। डिज़ाइन व्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए टेबल नेम पूछ रहा है, तो आप जो नेम डालना चाहते हैं डाल सकते हैं। मान लीजिए हम टेबल का नाम डाल रहे हैं डी आई टेक। ओके, तो टेबल नाम डालने के बाद इस तरह से ऑप्शन खुल गया है। अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, टेबल हम लोग क्रिएट करेंगे, मतलब कि क्या क्या रिकॉर्ड करना है। तो सबसे पहला नंबर हम लोग लिख लेते हैं सीरियल नंबर। इसमें डॉट कॉमा पॉइंट यूज नहीं करना है। Serial number enter, serial number automatic होगा। उसके बाद नेम, ठीक है, सीरियल नंबर के बाद क्या चीज़ हम लोग को रिकॉर्ड करना है, नेम, कि स्टूडेंट का नेम होना चाहिए और स्टूडेंट का जो भी नेम रहेगा हम लोग उसको खुद से लिखेंगे। ठीक है, टेक्स्ट उसको छोड़ देते हैं। उसके बाद करते हैं फादर्स नेम, तो फादर्स नेम भी हम लोग खुद से लिखेंगे और मदर्स नेम, मदर्स नेम भी खुद से लिखेंगे। उसके बाद कर देते हैं इसको कोर्स, कोर्स भी हम लोग लिख लेंगे टेक्स्ट। उसके बाद फी, फी में करेंसी हो जाएगा एंड ड्यू फी, फिर एड्रेस, एड्रेस भी टेक्स्ट लेंगे। ड्यू फी में यहाँ करेंसी होगा, यहाँ पे आपको ध्यान देना है, ड्यू फी में करेंसी। एड्रेस ले लिए, एड्रेस के बाद ले लेते हैं डेट ऑफ बर्थ, इसमें हो जाएगा डेट एंड टाइम। और उसके बाद नीचे हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं फाइल जंप, या फिर मोबाइल नंबर ले लेते हैं, मोबाइल नंबर। मोबाइल नंबर में आपका हो जाएगा मोमो। उसके बाद यहाँ पे हम लोग ले लेते हैं फाइल जंप। तो फाइल जंप होता क्या है कि जब भी कोई स्टूडेंट एडमिशन लेता है तो फॉर्म भरवाते हैं, तो फॉर्म भरवाते हैं तो उसका फाइल को जो भी फॉर्म रहेगा स्कैन करके कंप्यूटर में सेव करना पड़ता है। तो यहाँ पे हम लोग हाइपर लिंक ले लेंगे डेटा टाइप में। उसके बाद यहाँ पे ले लेंगे फ़ोटो, तो फ़ोटो में आपको यहाँ पे रखना है अटैचमेंट। ओके, इतना ही हम लोग रिकॉर्ड करेंगे अभी एक स्टूडेंट का। तो इतना रिकॉर्ड ये हम लोग का फॉर्म बना है, इस फॉर्म में हम लोग को रिकॉर्ड, इस, इस फॉर्म को जैसे हम लोग रिकॉर्ड किए, रिकॉर्ड करने के बाद आपको करना क्या है, कंट्रोल प्लस डब्ल्यू प्रेस करना है और यस कर देना है। ठीक है, यानी ये सेव हो चुका है इसमें। तो राइट क्लिक करके ओपन करके देख लेते हैं सेव हुआ है कि नहीं। सेव हो चुका है, हम लोग को देखिए यहाँ पे कॉलम बन चुका है। अब यहाँ पे हम लोग नेम फिलअप करते हैं एक स्टूडेंट का नाम। जैसे हम स्टूडेंट का कोई भी नाम डालते हैं, अनुज कुमार, ठीक है, father's name Vijay Kumar, mother's name Sita Devi और course DCA, fee 2000 and due 500, address Dhurwa Ranchi, date of birth बारह पाँच दो हज़ार एक, मोबाइल नंबर, इस तरह से जो भी रहेगा डिटेल स्टूडेंट का भर लेना है, फिलअप कर लेना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे फाइल जंप है, फाइल जंप में राइट क्लिक करेंगे, फिर हाइपर लिंक में जाएंगे। हाइपर लिंक में जाने के बाद यहाँ पे एडिट हाइपर लिंक का ऑप्शन मिलेगा, एडिट हाइपर लिंक पे जाना है और उस स्टूडेंट का जो भी डेटा है या फिर जो भी पीडीएफ फाइल है आपको बना करके रख लेना है, उसको पीडीएफ में स्कैन करके रख लेना है, उसका फॉर्म और डॉक्यूमेंट पीडीएफ फाइल में बना के रख लेना है। उसके बाद ओके कर देंगे और यहाँ पे लास्ट में आपको फ़ोटो अटैच करना है, तो इसमें राइट क्लिक करेंगे, मैनेज अटैचमेंट, फिर ऐड में जाना है। ऐड में जाने के बाद यहाँ पे जो भी स्टूडेंट है, स्टूडेंट का फ़ोटो हम लोग ले लेंगे। मान लीजिए एग्जांपल हम अभी ये ले लेते हैं। उसके बाद ओपन कर दिए और ओके कर दिए, यहाँ पे एक का कंप्लीट हो गया। उसी तरह से दूसरा हम लोग ले लेते हैं, दूसरा ले लेते हैं Sonam Kumari and father's name Suresh Singh and mother's name Sanju Singh और कोर्स इसका हो गया TALLY, फीस का है two thousand five hundred and due zero और इसका भी एड्रेस हो गया Dhurwa bus stand Ranchi and date of birth इसका हो जाएगा बारह तारीख छठा महीना दो हज़ार दो। उसके बाद मोबाइल नंबर इसका हो जाएगा और फाइल जंप। अब यहाँ पे इसका भी क्या करना है, स्कैन करके डेटा को रख लेना है। डेटा स्कैन करने के बाद यहाँ पे आपको पीडीएफ फाइल में होना चाहिए, यहाँ पे पीडीएफ फाइल ले लिए, ओके। और फिर यहाँ पे क्या करना है, फ़ोटो ले लेना है। तो right click, manage attachment and add में जाना है। उसके बाद पिक्चर में जाने के बाद आपको यहाँ पे पिक्चर को ही सेलेक्ट कर लेना है। मान लीजिए हम डॉक्यूमेंट में जाते हैं तो यहाँ पे पिक्चर मिल जाएगा, ओपन, फिर ओके। यहाँ पे अभी मान लीजिए हम दो स्टूडेंट का रिकॉर्ड किए हैं, इस तरह से आप कंटिन्यू जितना आप करना चाहते हैं कंटिन्यू इधर कर सकते हैं रिकॉर्ड, ठीक है। इतना करने के बाद हम क्या करेंगे, क्रिएट में जाएंगे और क्रिएट में जाने के बाद यहाँ पे देखिए आपको मिलेगा क्यूरी डिज़ाइन। तो क्यूरी डिज़ाइन यहाँ पे आपको खोजना है। देखिए यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा क्यूरी डिज़ाइन। क्यूरी डिज़ाइन में जाने के बाद ऐड करना है, उसके बाद क्लोज करना है और इसको डबल क्लिक करते हुए नीचे अरेंज करना है। देखिए अरेंज हो रहा है, इस तरह से आपको अरेंज करते जाना है। फी नहीं हुआ है, due fee, address, date of birth and mobile number, file jump, उसके बाद फ़ोटो। इधर क्लिक करेंगे तो देख लेते हैं कि हाँ सब कुछ है।
हाँ, अब जैसे इधर क्लियर हो गया, ये सबको डबल क्लिक कर करके एडजस्ट कर दिए। एडजस्ट करने के बाद क्या करना है, कंट्रोल डब्ल्यू प्रेस करना है, ठीक है। कंट्रोल डब्ल्यू प्रेस करेंगे जैसे, कंट्रोल डब्ल्यू, उसके बाद इस तरह का ऑप्शन खुलेगा, यहाँ पे यस करना है, फिर ओके कर देना है। अब देखिए यहाँ पे क्यूरी खुल गया, तो क्यूरी पे राइट क्लिक करके ओपन कर लेना है, ठीक है। तो देखिए हमारा यहाँ पे क्यूरी वन ओपन हो चुका है। अब इसके बाद हम लोग करना है, फिर से जाना है क्रिएट पे, और क्रिएट में जाने के बाद जाना है आपको फॉर्म डिज़ाइन पे। फॉर्म डिज़ाइन में जाएंगे, फॉर्म डिज़ाइन में जाने के बाद देखिए यहाँ पे आपको मिलेगा ऐड एग्जिस्टिंग फील्ड, ठीक है, add existing field. Add existing field में जाने के बाद आपको जाना है शो ऑल टेबल पे, फिर यहाँ पे डी आई टैग पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे प्लस का ऑप्शन था वहाँ पे क्लिक करेंगे, फिर इसको डबल क्लिक करते हुए इसको अरेंज कर लेना है, ठीक है। देखिए वहाँ पे हम लोग जो रिकॉर्ड कर रहे थे, अभी जो टेक्स्ट कर रहे थे, नाम लिख रहे थे, वो डेटाबेस आपका रिकॉर्डिंग हो गया। लेकिन उसके बाद आपको अगर रिपोर्ट तैयार करना है तो रिपोर्ट तैयार करने का भी हम प्रोसेस बता रहे हैं, ठीक है। डेटा रिकॉर्ड करना आपका वहीं तक था, आप वहाँ तक में आप डेटा रिकॉर्ड कर सकते हैं, आप वहीं तक काम करके सेव कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन उसी डेटा को रिपोर्ट में तैयार करना, रिपोर्ट में बदलना, तो रिपोर्ट में बदलने के लिए आपको इस तरह से आपको काम करना पड़ेगा। सबको डबल क्लिक करते जा रहे हैं हम, और डबल क्लिक करते हुए ये देखिए अरेंज हो रहा है। इसी तरह से आपको भी अरेंज करना है। एड्रेस तक हुआ है, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ, फिर मोबाइल नंबर, ज़्यादा बड़ा हो गया है तो यहाँ से इसको छोटा कर देंगे, फिर फाइल जंप, फाइल जंप लेने के बाद फ़ोटो, फ़ोटो को भी अरेंज कर देंगे। अब इतना करने के बाद आपको करना क्या है, फिर से कंट्रोल डब्ल्यू प्रेस करना है और यस में क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं रिपोर्ट, ठीक है, या फिर अभी हम लोग छोड़ देते हैं। अभी मान लीजिए कि फॉर्म का काम किए थे तो फॉर्म अभी कर देते हैं और ओके कर देते हैं। देखिए यहाँ पे फॉर्म के नाम से सेव किए, जितना भी सेव करेंगे इधर खुलते जाएगा। अब इसको भी राइट क्लिक करके ओपन कर लेते हैं, ये ओपन हो गया है। अब हम लोग क्या करते हैं, रिपोर्ट तैयार करते हैं। तो रिपोर्ट तैयार करने के लिए क्रिएट में जाना पड़ेगा। उसके बाद आपको देखिए यहाँ पे रिपोर्ट, देखिए रिपोर्ट दिखाई दे रहा है, रिपोर्ट में क्लिक करना है। रिपोर्ट में क्लिक करने के बाद क्या करना है, इस तरह से आपका खुल जाएगा। तो यहाँ पे आपको कम कम स्पेस में अरेंज कर लेना है इसको ऐसे अच्छा से। देखिए ध्यान से हम क्या कर रहे हैं, तो इस तरह से आप ध्यान से देखते हैं तो आप भी कर सकते हैं, कोई बड़ा चीज़ नहीं है, सीखने वाला चीज़ है, आप सीख सकते हैं आराम से। तो ये आप स्कूल में, कॉलेज में या किसी भी इंस्टीट्यूट में आप अगर काम कर रहे हैं तो आप इस तरीका को यूज कर सकते हैं, किस तरह से डेटाबेस रिकॉर्ड किया जाता है। इस तरह से डेटा आप रिकॉर्ड कर सकते हैं।
देखिए एक पेज में हमारा अरेंज नहीं हुआ है, तब क्या करेंगे हम, एक पेज में जब अरेंज नहीं हुआ है तो इसको पेज सेटअप में जाएंगे और पेज सेटअप में जाने के बाद लैंडस्केप कर देंगे, ठीक है। अब क्या करते हैं, इसको कम कम स्पेस में और कम कम स्पेस में इसको अरेंज करने का कोशिश करते हैं। और मार्जिन भी हम क्या करेंगे, नैरो लिया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है, फ़ोटो भी ज़्यादा बड़ा लिया हुआ है। इस तरह से हम लोग एक पेज में इसको अरेंज कर लिए। आप जितना अच्छा से हो सकता है कंजस्ट करके आप अरेंज करना चाहते हैं तो अरेंज कर सकते हैं इस तरह से। देखिए पूरा अरेंज हो गया, लेकिन हमेशा ध्यान रखिएगा जो ड्यू फी रहता है, ड्यू फी का कॉलम थोड़ा बड़ा रहना चाहिए, ठीक है। ये इतना करने के बाद आपको फिर से कंट्रोल डब्ल्यू कर देना है, यस करेंगे। अब यहाँ पे हम लोग लिख देंगे जो भी कंपनी नेम है कंपनी नाम आप लिख सकते हैं, जैसे हम डी I Technical लिख दिए और यहाँ से ओके। अब देखिए यहाँ पे डी I technical का रिपोर्ट ओपन हो चुका है। इस तरह से आपको कम्प्लीटली दिखाई दे रहा है। अब जैसे अगर यहाँ पे देखिए कितना स्टूडेंट है उसका इधर दिखाई दे रहा है, क्या नाम है, father's name, mother's name, course, fee जमा कितना हुआ, एड्रेस क्या हुआ। उसके बाद उसका डॉक्यूमेंट है वो यहाँ पे क्लिक जैसे हम लोग करेंगे, यहाँ पे देखिए हम क्लिक करके दिखाते हैं, क्लिक करेंगे और यस करेंगे, इसका डॉक्यूमेंट ओपन हो जाएगा। पीडीएफ फाइल में था तो पीडीएफ फाइल में ओपन हो जाएगा। देखिए आपको पीडीएफ फाइल दिखाई दे रहा है, इस तरह से आप ओपन कर सकते हैं। और फोटो तो आपको दिखाई दे ही रहा है, फोटो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो फोटो में भी आप राइट क्लिक करके मैनेज अटैचमेंट में जाइएगा और यहाँ से व्यू करके देख सकते हैं कि किसका फ़ोटो है, ठीक है। तो ये अच्छे तरीक़ा से पूरे तरीक़ा से कंप्लीट हो चुका है और इसको आप प्रैक्टिस कीजिए। जैसे ही प्रैक्टिस हो जाता है यानी ये समझिए कंप्लीट हो गया है, ठीक है। इसमें बस इतना ही था। मेन इसमें मेन पर्पस हो गया कि इसका यूज होता है डेटाबेस रिकॉर्ड करने के लिए, ठीक है। अगर वीडियो आप लोगों को समझ में आ गया स्टेप बाय स्टेप तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों के पास शेयर कीजिए। किसी भी तरह के अगर आपको डाउट लगता है तो आप कमेंट कर सकते हैं, ओके। कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं कि सर इसके बारे में मेरे को और बताइए, तो नया टॉपिक हम बता सकते हैं, ओके।